इस वीडियो में हम मजमून Valuing Others के सवाल जवाब को मुकम्मल करेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं section B reading and critical thinking, और इसका सेक्शन नंबर वन है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। इसका पहला पार्ट है आंसर these questions. दिए गए सवालात के हमने जवाबात देने हैं। पहला सवाल देखते हैं, why was Saad sitting sad? Saad जो है वो उदास क्यों बैठा था? तो जैसे कि इस पैसेज के अंदर हमें पता चला कि साद जो है वो उदास बैठा था और जब उसके दोस्त रेहान ने उससे पूछा कि उसकी उदासी की क्या वजह थी तो उसने ये जवाब दिया कि I am feeling guilty for my rude behaviour, यानी वो अपने रूड बिहेवियर की वजह से या बुरे रवैये की वजह से शर्मिंदगी महसूस कर रहा था, इसलिए वो उदास था। और फिर जब रेहान ने मज़ीद साद को कुरेदा या उसे मज़ीद ये पूछा कि वो तफसील से बताए कि वजह क्या है, तो फिर साद ने क्या बताया, I have been rude to one of my classmates who limped while walking. I often made fun of him for that. My rudeness grew with time. लेकिन अब हमने इस सवाल के का जो जवाब है उसके लिए सिर्फ इस पहले जुमले को इस्तेमाल करना है जिसमें कहा गया है कि I have been rude to my to one of my classmates who limped while walking. तो इसको हम तब्दील करेंगे और अब चूंकि हम साद के बारे में बता रहे हैं, हम यहाँ पे ये जो स्पीच मार्क्स होते हैं इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे और आई की जगह हम लिखेंगे साद और have been की जगह हैड बीन हो जाएगा, फिर rude to one of my की जगह his classmates who limped while walking, फिर फुल स्टॉप और इसके बाद ये जुमला ऐड करेंगे that is why Saad was sitting sad. जैसे कि इस सवाल में पूछा गया था कि वो उदास क्यों बैठा था, तो पहले हमने इस जुमले में उसकी वजह बताई, Saad had been rude to one one of his classmates who limped while walking के साथ जो था वो अपने एक क्लास के साथी के साथ बुरी तरह से, बुरे रवैये से या बुरे तरीके से पेश आया था जो कि ठीक से चल नहीं सकता था। बल्कि इसके साथ अगर हम ये एक जुमला भी ऐड कर दें, यहाँ भी इसी तरह से हम ये स्पीच मार्क्स जो हैं इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि अब हम साद के मुतल्लिक बता रहे हैं। और अब यहाँ हम लिखेंगे I am के बजाय he was, और फिर ये बाकी का जुमला इसी तरह से he was feeling guilty for, और यहाँ माई को तब्दील करेंगे हिज के साथ, he was feeling guilty for his rude behaviour, यानी वो अपने बुरे रवैये की वजह से शर्मिंदगी महसूस कर रहा था या वो पछता रहा था, उसे अफसोस हो रहा था। और ये जुमला ये जुमला जब हम लिख लेंगे उसके बाद आखिर में हम फिर ये तीसरा जुमला लिखेंगे that is why Saad was sitting sad. तो why was Saad sitting sad, इसका मुकम्मल जवाब किस तरह से है, Saad had been rude to one of his classmates who limped while walking.
He was feeling guilty for his rude behavior. That is why Saad was sitting sad. तो ये हो गया मुकम्मल जवाब। अब देखते हैं अगला सवाल, Why did Faraz leave the team? यानी फराज ने टीम को क्यों छोड़ा? Explain in a few sentences. आपने चंद एक जुमलों में इस बात को बताना है। तो इस सवाल के जवाब के लिए भी हम ये जो पहला जुमला है इसे इस्तेमाल करेंगे। Saad had been rude to one of his classmates who limped while walking. लेकिन इसके बाद ये जो अगला जुमला है इसको भी हमने शामिल करना है, इसमें भी इसी तरह से हमने तब्दील करना है। तो आई की जगह हम क्या लिखेंगे? ही, क्योंकि हम साद के मुतालिक बता रहे हैं। He often made fun of him for that. अब माई किस में तब्दील होगा? पहले भी हमने माई की जगह क्या लिखा था? हिज, यहाँ भी हिज आएगा। His rudeness grew with time. Being the captain of the team. अब यहाँ फिर से जहाँ भी आई आएगा उसकी जगह क्या हम लिखते थे? ही, तो यहाँ भी ही लिखेंगे। He was shocked to know that Faraz had been selected as a wicket keeper. अब की बार फिर से आई का जो लफ्ज़ है इसे किसे रिप्लेस करना है? आई को हम हमेशा ही से रिप्लेस करते आए हैं क्योंकि हम साद के मुतालिक बता रहे हैं। यहाँ भी हम ही लिखेंगे। He completely ignored his good performance and was unkind to him because of his physical deformity. और ये जो स्पीच मार्क है इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे और ये हिस्सा भी कट कर देंगे। स्पीच मार्क्स एक मरतबा फिर इन्हें भी हटा दिया। और फिर अब ये बाकी का जो हिस्सा है इसे अगले जुमले के तौर पे लिखेंगे। Faraz was so depressed by, my की जगह क्या लिखना है? By his rude behaviour, by his rude behaviour that he left the team. तो यहाँ हमारा ये जो जवाब है मुकम्मल हो जाता है। इस पूरे जवाब को अब एक मरतबा फिर पढ़ते हैं। सवाल ये था कि फराज ने टीम को क्यों छोड़ा, तो हमने उसके मुतालिक तफसील से कुछ जुमलों में ये जवाब लिखना था। तो ये हमारा मुकम्मल जवाब यहाँ से शुरू होगा। Saad had been rude to one of his classmates who limped while walking. He often made fun of him for that. His rudeness grew with time. Being the captain of the team, he was shocked to know that Faraz had been selected as a wicketkeeper. He completely ignored his good performance and was unkind to him because of his physical deformity. Faraz was so depressed by his rude behavior that he left the team. तो ये मुकम्मल तफसील है और ये एक मुकम्मल जवाब है उस सवाल का जिसमें कि हमें एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया था फराज की टीम छोड़ने की वजह को। अब देखते हैं आखिरी सवाल, How did Faraz treat Saad? जो फराज है उसने साद के साथ क्या रवैया रखा, यानी वो साद के साथ किस तरह से पेश आया, यानी जिस वक्त साद जो है फराज से माफ़ी मांगने गया तो फराज ने किस तरह से उसके इस अमल का जवाब दिया। इस सवाल का जवाब लिखने के लिए हम पहला जुमला जो है अपनी तरफ से इस तरह से लिखेंगे कि Saad and Saad and Rehan went to Faraz's house. माफ़ कीजिएगा, फराज की जो स्पेलिंग है इसमें यहाँ लेटर ए है। Faraz Faraz's house. Saad and Rehan went to Faraz's house, यानी साद और रेहान फराज के घर गए। और फिर इसके बाद हम बताएंगे कि यहाँ से Faraz was pleased to see them. Saad apologized to him for his rudeness. Faraz was a good boy. He forgave and hugged him at once. They became good friends. तो इससे पता चलता है कि फराज एक अच्छा लड़का था और उसने साद के माफ़ी मांगने पर उसे माफ़ कर दिया। तो इस तरह से ये हो जाएगा मुकम्मल जवाब। तो इस जवाब को किस तरह से शुरू करेंगे? पहला जुमला है Saad and Rehan went to Faraz's house और फिर Faraz was pleased to see them. Saad apologized to him for his rudeness. Faraz was a good boy. He forgave and hugged him at once and they became good friends. तो इस तरह से ये जवाब जो है यहाँ मुकम्मल हो जाएगा। शुरू में हम ये जो जुमला है अपनी तरफ से इस तरह से लिखेंगे ताकि ये पता चले कि उससे पहले क्या हुआ था। पहले वो उसके घर गए और फिर वो उनको देखकर खुश हुआ, ताकि ये जो सवाल का जो जवाब है ये पूरी तरह से समझ में आ जाए और मुकम्मल तौर पर पूरा हो जाए। और ये मश्क जो है ये यहाँ ख़त्म हो चुकी है। अब आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने, समझने और इन सवालों के जवाबात को लिखकर प्रैक्टिस करने की कोशिश जारी रखिए।